नमस्कार प्यारे साथियों, मैं आपका साथी मनदीप कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हरियाणा ग्रुप डी वेटिंग को लेकर और साथ ही साथ जो एनिमल अटेंडेंट की जो 2000 के करीब वैकेंसियाँ या ज्वाइनिंग उनकी रुकी हुई है उनके बारे में कि कब तक जो है एनिमल अटेंडेंट की ज्वाइनिंग हो सकती है और कब तक हरियाणा वेटिंग, हरियाणा ग्रुप डी वेटिंग clear हो सकती है। इस वीडियो में इन दोनों टॉपिक के बारे में बात करेंगे। साथ ही एक न्यूज़ भी निकल कर आ रही है, 29 मार्च के बाद इस भर्ती में थोड़ा सा मोड़ आने वाला है। क्या मोड़ आएगा इस वीडियो में वो भी बताऊं। अगर आप हरियाणा ग्रुप डी की भर्ती से जुड़े हुए वीडियो अंत तक जरूर देखिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं हरियाणा ग्रुप डी वेटिंग को लेकर। देखिए, हरियाणा ग्रुप डी वेटिंग के लिए मैं एक वीडियो पहले ही बना चुका हूं। मैंने उसमें भी आपको क्लियरली बोल दिया था कि 6-7 महीने से पहले कुछ नहीं होगा और आज भी मैं अपनी बात पर कायम हूं। हरियाणा ग्रुप डी की वेटिंग की जो लिस्ट है वो इतनी जल्दी क्लियर नहीं होगी, 6 से 7 महीने उसमें अभी भी लगेंगे। मैं पहले भी बोल रहा था और आज भी बोल रहा हूँ कि जब आपका फाइनल रिजल्ट आया तब से लेकर 6 से 7 महीने का टाइम मिनिमम लगता है, मैक्सिमम 10 महीने। तो अभी आपकी वेटिंग क्लियर होने वाली नहीं है, चाहे आप कितने भी प्रयास इसके रिगार्डिंग कर लें। रही बात एनिमल अटेंडेंट की, वो उसके लिए मैं एक न्यूज़ लेकर आया हूँ। अगर एनिमल अटेंडेंट वाले जो युवा हैं वो रोष प्रदर्शन कर रहे हैं हरियाणा सरकार के खिलाफ पंचकूला में, और अगर उनको जवाब नहीं मिलता है तो वो 29 मार्च के बाद अपना ये रोष प्रदर्शन और तेज कर देंगे। हरियाणा में हुई ग्रुप डी की परीक्षा में 18,218 परीक्षार्थियों का चयन हुआ, जिसमें से 16,246 अभ्यर्थियों की ज्वाइनिंग हो गई, लेकिन इनमें से 1972 उम्मीदवारों की ज्वाइनिंग नहीं मिली, क्योंकि इसमें कुछ ब्लैक स्मिथ वाले हैं, कुछ हमारे एनिमल अटेंडेंट वाले हैं। कोर्ट केस में स्टे की वजह से उनको ज्वाइनिंग नहीं मिली है। इसके विरोध में नियुक्ति पत्र प्राप्त न करने वाले युवा पिछले 35 दिनों से धरना स्थल पर शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे हैं। युवाओं का एक प्रतिनिधिमंडल चंडीगढ़ में मुख्यमंत्री के महासचिव से मिलने गया था। प्रधान रवि चौहान ने बताया कि अगर सरकार उन्हें ज्वाइनिंग न देने का जवाब नहीं देती है तो वह रोष प्रदर्शन करेंगे। तो दोस्तों, एक बात मैं आपको बता दूं, ठीक है आपकी बात सही है कि आपका जब सिलेक्शन हुआ तो ज्वाइनिंग देनी चाहिए, लेकिन इस मामले में भी थोड़ा सरकार फंसी हुई है। नेक्स्ट डेट कोर्ट में मिली हुई है और जब तक कोर्ट का फैसला नहीं आता आपको ज्वाइनिंग नहीं मिलने वाली। थोड़ा सा आप शांतिपूर्वक दिमाग से भी काम लीजिए, जहाँ पर प्रेशर बनाने की ज़रूरत होती वहाँ पर बनाइए। ग्रुप डी वेटिंग में भी अभी टाइम लगेगा और एनिमल अटेंडेंट की ज्वाइनिंग में भी अभी टाइम लगेगा। और दोस्तों, इसके अलावा अपने चैनल पर एक और लेटेस्ट अपडेट के साथ न्यूज़ आने वाली हरियाणा MPSW male second list को लेकर और ड्राइवर की सेकंड लिस्ट को लेकर। तब तक के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ और एक आईटीआई से जुड़ी हुई वीडियो भी आपको शाम तक चैनल पर मिल जाएगी। इसी प्रकार की और भी अपडेट पाने के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ, जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। धन्यवाद दोस्तों।